तो गाइज आज हम देखेंगे कि 36 का वर्गमूल कितना होता है, square root of 36। सो ऐसे हम राइट कर लेंगे 36, ये 2 से डिवाइड होगा, 2 वन जा 2, 2 8 जा 16, 2 9 जा 18, 3 3 जा 9, 3 1 जा 3। तो यहाँ पर जो square root 36 के फैक्टर होंगे वो होंगे square root 2 into 2 into 3 into 3। यहाँ से आप देखोगे कि 2 का एक पेयर बन रहा है और 3 का एक पेयर बन रहा है। पेयर को बाहर ले लेंगे, ध्यान रखना पेयर में से एक ही बाहर निकलेगा। तो यहाँ से एक 2 बाहर निकलेगा और यहाँ से एक 3 बाहर निकलेगा। इस प्रकार से ये हो जाएगा 2 3 जा 6, means square root of 36 is equal to 6। 36 का वर्गमूल कितना होगा, 6। तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।